सूपरभात विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए जो कल के वीडियो में जो कुछ छूट गया था जैसे ये स्पाल समीती के बारे में हम पढ़ रहे थे ये स्पाल समीती उनिशो बार्णम तिरानम के बारे में हम अध्यन कर रहे थे पिछली कलास में तो आज के वीडियो में मैं आप से बात करने वाली हूँ ये स्पाल समीती से सम्दित कुछ महतुपून क्यूशन्स के बारे में पिछली क्लास में हमने जाना कि सन 1902 में भारत सरकार के मानव संसाधन विकाश मंत्राले ने एक राष्टिय शलाकार समीती बनाई और उस समीती ने जो सिक्षा है उसके लिए क्या शलाह प्रस्तूत की यानि राष्टिय शिक्षा शलाकार समीती सब्द से ही आपको जान लेना है कि ये शिक्षा की सलाह से संबंदित थी कि शिक्षा के संबंद में सलाह देना उसमें सुधार करना और क्या क्या उसमें सुधार किये जा सकते हैं उसकी सलाह देने के लिए इस समीती का गठन है वो क किया गया था तो आज हम जो महतुपून जो तत्थे वो छूट गए थे तो क्यूशन्स के माध्यम से हम उनको हल करने का परियाश करते हैं तो आज का हमारा वीडियो इसी से समंदित रहेगा तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सन 1994 में एकलव्य संस्था द्वारा परकासित चक यानि यह जो लेख परकासित किया गया था इसमें कौन सी समीती की सिफारिशों का शार है वो दिया गया था अगले क्यूशन पर चलते हैं बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोज से ज़्यादा बुरा है ने समझ पाने का बोज यह स्टेटमेंट कौन सी समीती ने दिय था कि बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोज से ज़्यादा बुरा है ना समझ पाने का बोज यह स्टेटमेंट कौन सी समीती ने दिया था तो यह स्टेटमेंट आपको पता चल गया होगा प्रोफेसर यस्पाल समीती ने 1903 में में दिया था अब अगले क्यूशन पे चल चात्रों अध्याप को तथा अभी भाव को के लिए सिक्षा दर्शन नामक एक नियमित दूर्दर्शन कारिये करम सुरू किया गया यह सुझाव दिया था चुसर नमर च्यार की बात कर रहे हैं कि चात्रों अध्यापकों तथा अभी भावकों के लिए सिक्षा दर्शन नामक एक नियमित दूर्दर्शन कारिये करम सुरू किया जाई यह सुझाव कोन सी समीती यूझे दिया था यह शिफारी कौन सी समीटी ने दी थी यह छाल समीती नि दी ती क्योंकि आसफे हम ज्यादा जोर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि सुझाव यह पहले किसी भी शमीति आएजorg ने नहीं की थी इसलिए आप इस को ध्यान में रखे पिर अगली बात करते हम कि कब हुई ठी इसकी क्यूशन नमर 5 पर हम आ रहे हैं कि MHRD की स्थापना है वो कब हुई ठी तो MHRD की स्थापना सन 1985 में हुई ठीज फिर अगले क्यूशन पर आते हैं यस्पालसमीती किस वर्ष बनी यस्पाल समीती किस वर्ष बनी तो यसपाल समीती 1922 में बनी अब बात करते हैं यसपाल समीती ने MHRD को अपनी रिपोर्ट कब सोपी अपनी रिपोर्ट है वो कब प्रस्तूत की थी यसपाल समीती ने तो 15 जुलाई 1923 में को यसपाल समीती ने MHRD को अपनी रिपोर्ट है वो प्रस्तूत की थी अगले क्यूशन पर आते हैं कि प्रोफेशर यश्पाल को यानि कई बार हम हमारे स्लेबश में भी है NCF 2005 राष्टिय पठे चरिया की रूप रेखा यह हम आपके स्लेबश में भी है यह टोपिक और इसका जो अध्यक्ष है यानि यह कितनी सदस्य समिती थी 38 सदस्य समिती थी अब जो हम पढ़ रहे थे यह कितनी सदस्य समिती थी 8 सदस्य समिती यस्पाल समिती जो थी 8 सदस्य समिती थी लेकिन प्रोफेसर यसपाल को ही 38 सदसिये एक समीती का अध्यक्ष न्यूक्त किया गया यानि बनाया गया और उस समीती का नाम क्या था उस समीती का नाम था राष्टिय पाठे चरिया की रूप रेखा 2005 पांच NCF 2005 जिसका अध्यक्ष भी प्रोफेशर यश्पाल को ही बनाया गया था यानि प्रोफेशर यश्पाल जिन होने एक तो यश्पाल समीती के नाम से जाना जाता है जी समीती को और एक जो राष्टिय शमीती और बनी राष्टिय शिक्षा समीती जो NCF जिसको हम कहते हैं राष्टिय पाठे चरिया की रूप रेका 2005 उसका अध्यक्ष भी प्रोफेसर यश्पाल को ही चुना गया था तो ये बात भी आप ध्यान में रखें तो ये तो हमारे इतने क्यूश करते हैं आप इनको थोड़ा ध्यान से पढ़ें और सुनें क्योंकि आपके आगे भी कंपिटिशन एक्जाम के रूप में भी काम में आने वाले हैं क्योंकि ये श्पाल समीती तो है ही महतुपून जो NCF 2005 है वो भी महतुपून समीती है तो इसके बारे में बाद में चर्च हमारा ज्यान विश्पोट की अउधारना किस से समंदित है अगला क्यूशन है जिस पे हम बात करने वाले हैं ज्यान विश्पोट की जो अउधारना है वो किस से समंदित है तो आपको पता चल गया होगा ज्यान विश्पोट की जो अउधारना है वो यस्पाल समीती से ही सम अगला क्युशन बनता है हमारा प्रात्मिक कक्षाओं के विद्यार्थियों का विद्दाले बस्ता जिसका ओशत भार 4 kg के लगभग हो यानि ओशत 4 kg ही भार होना चीए या उसके लगभग होना चीए यह है सुझाओ कौन सी समीति ने दिया था यह सुझाओ भी यस्पाल समी समीति ने दिया था कि प्रात्मिक कक्षाओं के विद्यार्थियों का जो विद्धाले बसता है उसका उसतभाचियार केजि के लग भगी होना चीए ये सुझाओ कोन सी समीति ने दिया ये सपाल समीति ने दिया अगला क्यूशन बनता है भाषा को जीवन से जोड़ कर पढ़ ये सिफारिश है या सुजहाव है ये कौन सी समीति ने की थी यसपाल समीति ने ही की थी गनीत को विध्यार्थियों को गनीत रटने की बजाये उनको समझने पर जोर दिया जाए फिर अगला क्यूश्ण 문iantes है प्रात्मिक इस्तर पर विज्ण की पुस्तकें नहीं हो पर अगली जो बात है सवतंततरता के बाद का इत्यास कक्षा छे से आठ में पढ़ाया जाए यह सिफारिस कौनशी शमीती ने की थी सवतनतत्ता के बाद के इतियास की जो कख्षा 6-8 में पढ़ाया जाए इसके बाद का इतियास पहले नहीं पढ़ाया जाए यह सुझाव है वह कौनशी शमीती का था यह सपाल शमीती का था अब अगला क्यूशन बनता है कि प्रोफेशर यश्पाल का निधन कब हुआ प्रोफेशर यश्पाल का निधन है वो 24 जुलाई 2017 को हुआ यश्पाल समीती के अध्धेक्स भी थे अध्धेक्स थे तो इनका निधन है वो कब हुआ था यह इनका निधन है वो 24 जुलाई 2017 को हुआ था और इसके बाद हम जैसे कहें कि शिक्षा बिना बोज के यह टाइटल कौन सी समीती का है यह आपको अच्छी तरह से पता चल गया कि कौन सी समीती का है और प्राथमिक इस पर चातर शिक्षक अनुपात है वो एक चालीश से घटाकर एक तीस कोन सी समीती ने यानि इसका सुझाव कोन सी समीती ने दिया था कि प्राथमिक इस तरपर चातर शिक्षक अनुपात एक चालीश से घटाकर एक तीस कर दिया जाए तो यसपाल समीती ने ही इसका की थी कि एक सिखसक वो 40 विद्यार्थियों को कैसे पढ़ा पाएगा इसलिए इस अनुपात को घटा कर कितना कर दिया जाए 30 कर दिया जाए एक 30 का रेशियो है वो कर दिया जाए यह सुझाव भी एसवाल समिती ने दिया था अब अगला जो क्यूशन है जिसकी मैं बात कर र या आप कितना इसको पढ़ पा रहे हैं या समझ पा रहे हैं कितना आपके समझ आ रहा है इसकी चर्चा हमने पहले की क्लास में कर ली थी जो जब हम भारत के सविधान के बारे में पढ़ रहे थे अपने तीसरे पेपर में तब हम इसकी चर्चा कर चुके हैं तो मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि भारतिय सविधान के किस अनुछेद द्वारा 14 वर्ष के बालक बालिकाओं की निशुल्क तथा अनिवारिय शिक्षा की विवस्था है वो की गई है यानि कौन से अनुछेद में 14 वर्ष तक के बालक वाली काउं की निशुल्क तथानिवार ये शिक्षा की विवस्था की गई है इसका अनस्वेर आप मुझे कमेंट बॉक्ष में लिखके भेजेंगे और आशा करती हूं विद्यार्थियों कि मैं जो आपको पढ़ा रही हू जो आपके लिए जो भी मेटर लेके आ रही हूं मैं मेरी और से अच्छा परियास करने की कोशिस कर रही हूं लेकिन फिर भी कहीं आपको ये लगे कि कहीं आपके समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्ष में कमेंट डालके पूछ सकते हैं और अपनी निवाद